नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Neeraj rai और आपका स्वागत है Pharmahuts में। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Estuchol tablet के बारे में। Estuchol 300 mg की टैबलेट आती है दोस्तों, इसके अंदर में ursodeoxycholic acid होता है। आज के वीडियो में इसके बारे में डिटेल में बात करने वाले हैं, medicine क्या होती है, कैसे काम करती है, इसका यूज़ कहाँ कहाँ पे किया जाता है, इसके अलावा इसके साइड इफेक्ट क्या होते हैं, क्या प्रिकॉशंस होते हैं और क्या Dose होती है। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और बात करते हैं इस टैबलेट के बारे में। दोस्तों सबसे पहले आपको बता दें कि आजकल के ज़माने में देखा जाता है तो कई बार पेशेंट्स में gallbladder stone होता है, कई बार पेशेंट में उनकी उनका लीवर ख़राब होने लगता है, लीवर को प्रोटेक्ट करना ज़रूरी होता है, या फिर कैंसर के अंदर में पीलिया की शिकायत बढ़ जाती है, क्योंकि कई बार gallbladder के कैंसर में ऐसा देखा जाता है कि gallbladder में पीलिया की जो समस्या होती है वो बढ़ती है। तो ऐसे सब कंडीशन में हम लोग Estuchol tablet यूज़ करते हैं। आगे हम लोग बात करेंगे इसके बारे में डिटेल में। दोस्तों ursodeoxycholic acid एक प्रकार की hepatoprotective medicine होती है और अगर इसके काम करने के इसके मोड ऑफ एक्शन की बात करें तो ये हमारे बॉडी के अंदर में या ब्लड के अंदर में cholesterol की मात्रा को रिड्यूस करती है। और जैसे कि gallbladder stone होता है जो कि मेनली cholesterol की वजह से उत्पन्न होता है, उसको ठीक करने का काम करता है। इसके अलावा दोस्तों ये हमारे liver enzyme को भी इम्प्रूव करता है, लीवर सेल को प्रोटेक्ट करता है इंजरी से। जैसे कि कई बार bile acids जो होते हैं, जो toxic bile acids होते हैं, वो लीवर को ख़राब करते हैं। तो अगर हम लोग ये ursodeoxycholic acid यूज़ कर रहे हैं तो आपकी जो वो इंजरी होती है वो ठीक हो जाएगी, यानी वो नहीं होगी। इसके अलावा लीवर के फंक्शन को भी ये इम्प्रूव करने का काम करता है। यानी कि अगर हम लोग मोटे मोटे बात करें कि ये किस किस बीमारी में यूज़ होता है, तो ये Primary biliary cirrhosis में यूज़ होता है, यानी कि जब gallbladder में सिरोसिस होती है तो वहाँ पे इसे यूज़ किया जा सकता है। इसके अलावा दोस्तों लीवर को स्ट्रेंथ देने के लिए भी इसका यूज़ किया जाता है। gallbladder stone के अंदर में भी इसका यूज़ किया जाता है। मार्केट के अंदर में इसकी बहुत सी ब्रांड आती है दोस्तों। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो वैसे ये Ursomax के नाम से मार्केट में आता है, Ursoford के नाम से आता है, Actibile के नाम से आता है, Udiliv के नाम से आता है, और भी इसकी बहुत सारी छोटी छोटी Brands होती हैं जो आपको मार्केट के अंदर में मिल जाएंगे, जो भी आपको आसानी से मिलती है आप उसे ले सकते हैं। जैसे ये Sorbidiol के नाम से भी आता है या फिर Udinol के नाम से भी आता है। मतलब इसकी बहुत सारी ब्रांड होती है जो भी आपको आसानी से मिलती है, आप ले सकते हैं। कुछ प्रिकॉशंस की दोस्तों मैं बात करूं तो इसे alcohol के साथ में नहीं लेते हैं, क्योंकि alcohol के साथ में लेने पे ये ड्राउजीनेस काज करती है, जिसकी वजह से आपको समस्या हो सकती है। कोई भी मशीनरी वर्क आपको इसके साथ नहीं करना है लेने के बाद, नहीं तो फिर ये ड्राउजीनेस उत्पन्न करती है जो आपके लिए समस्या हो सकती है। प्रेगनेंसी और लैक्टेशन के अंदर में ये medicine Safe होती है, कभी भी ड्राइव नहीं करना चाहिए, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया। अगर आपको लीवर किडनी डिजीज पहले से है तो आपको कुछ प्रिकॉशंस के साथ में ये medicine लेनी होती है। Docters आपको कुछ प्रिकॉशंस के साथ में ये medicine देते हैं।
अब अगर मैं बात करूँ साइड इफेक्ट के बारे में कि क्या क्या साइड इफेक्ट होते हैं ये इस टैबलेट के, तो सबसे पहले तो आपको Abdominal pain हो सकता है अगर आप ज़्यादा लंबे समय तक लेते हैं तो Diarrhoea की समस्या हो सकती है, Hair loss देखने को मिलता है, Itching देखने को मिलती है, Nausea &vomiting हो सकती है, शरीर पर रैशेस दिखते हैं, कई बार Headache की समस्या आती है, Back pain की समस्या आती है, Abdominal discomfort देखने को भी मिलता है, यानी कि आपको पेट में संबंधित समस्या देखने को मिल सकती है, Allergy भी हो सकती है, Chest pain हो सकता है, Fatigue हो सकता है, Dyspepsia की समस्या आ सकती है, यानी भूख ना लगने की समस्या आ सकती है। दोस्तों ये सारी चीज़ें जो मैं आपको बता रहा हूँ इससे भी ज़्यादा इसके साइड इफेक्ट हो सकते हैं, लेकिन ये साइड इफेक्ट घबराने की बात नहीं, रेयरली आते हैं। जब भी आप बहुत लंबे समय तक ये medicine ले रहे होते हैं तो उस कंडीशन में आपको ये सारे लक्षण आ सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आपको एक महीने मतलब एक हफ्ते दो हफ्ते लेने के बाद ही ये सारे आएंगे। तो ये सारे साइड इफेक्ट जो है वो रेयर होते हैं और लंबे समय तक medicine यूज़ करने के बाद आते हैं। अब लास्ट में दोस्तों मैं बात करूँ अगर Dose के बारे में कि इस टैबलेट की Dose क्या होती है, तो इसकी जो Dose दी जाती है Docters के द्वारा वो कॉमनली दी जाती है खाना खाने के बाद सुबह और शाम, या फिर कई बार जब कंडीशन बहुत ज़्यादा क्रिटिकल होती है तो ऐसे में tds यानी सुबह दोपहर शाम भी दिया जा सकता है, लेकिन कॉमनली ये सुबह शाम ही दिया जाता है। जैसा कि मैंने आपको दोस्तों बताया कि gallbladder stone में gallbladder अगर भरा हुआ है, गांठ है gallbladder में, या फिर कई बार लीवर सही से काम नहीं कर रहा है, तो ये medicine हम लोग यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो जिसमें हम लोगों ने बात की इस medicine के बारे में। वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो, अच्छा लगा हो तो चैनल को Subscribe करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों के पास शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों आप हमें हेल्थ मुखिया चैनल पर भी Subscribe कर सकते हैं, वहाँ पर आपको बहुत अच्छे अच्छे वीडियोस देखने को मिल जाते हैं।